क्यों नहीं देखने आते लोग अगर सिर्फ टाइगर ही होते कास्ट का हिस्सा? क्या Fahaad Faasil होंगे शामिल war two में? क्या war two होने वाला है दो हज़ार तेईस को रिलीज? इन तमाम सवालों का जवाब मैं आपको दूंगी हमारे इस वीडियो में, तो लास्ट तक बने रहें हमारे साथ। हेलो एवरीवन, आप सभी दर्शकों का तहे दिल से स्वागत है Bollygrad Studioz में। War यशराज फिल्म्स के सक्सेसफुल फिल्मों में से एक है। अगर धूम सीरीज के बाद वाई आर एफ की कोई मूवी इतनी ज़्यादा सक्सेसफुल हुई है तो वो war ही होगी। अब इंतज़ार है उसी वक्त का जब war का सीक्वल यानी war two बड़े पर्दे पर रिलीज़ किया जाएगा। The war is on यही कहते हुए एंड हुई थी ऋतिक और टाइगर की फिल्म War, जो दो हज़ार उन्नीस में रिलीज़ हुई थी और सबसे बड़ा ब्लॉकबस्टर भी बनी थी। तो इसी War को क्या आगे बढ़ाया जाएगा, क्या है इस फिल्म के डेवलपमेंट्स, आइए जानते हैं इसके सीक्वल के बारे में। War movie के तमाम फैंस को हम बता दें कि इस फिल्म के डायरेक्टर सिद्धार्थ आनंद ने war two पर काम करना ऑलरेडी शुरू कर दिया है और war two होने वाली है दो हज़ार बाईस के मिड में शूट। hrithik roshan और टाइगर श्रॉफ के अलावा इस पिक्चर में वानी कपूर का भी एक अहम किरदार होने वाला है। ऋतिक और टाइगर ने अपने डायनेमिक और एनर्जेटिक एक्शन सीक्वेंस, स्टंट्स और डांस से ऑडियंस का दिल जीत लिया था War के पहले पार्ट में। अब ये देखना दिलचस्प होगा कि War के सीक्वल में क्या वो यही कमाल दिखा पाते हैं या फिर नहीं। बात करें टाइगर श्रॉफ की तो उन्होंने ना जाने कितनी दफ़ा ये बात कहा है कि hrithik roshan उनके अल्टीमेट इंस्पिरेशन हैं। डांस से लेकर स्टंट्स तक सब कुछ वो hrithik roshan से ही सीखते हुए आए हैं। आखिर कौन अपने आइडल के साथ मिलना नहीं चाहेगा, लेकिन टाइगर ने तो मिलने के साथ साथ अपने आइडल के साथ फिल्में भी कर ली। लेकिन क्या है ऋतिक का बयान टाइगर के बारे में, तो दोस्तों मैं आपको बता दूं, hrithik roshan टाइगर श्रॉफ से काफ़ी ज़्यादा इम्प्रेस होते हुए दिखे। उनके मेहनत और लगन को देख ऋतिक ने कहा कि टाइगर के साथ अगर मौका मिला तो वो दोबारा ज़रूर काम करेंगे। तो टाइगर को तो मिल गया है ग्रीन कार्ड hrithik roshan से, लेकिन क्या war two को ये ग्रीन कार्ड मिल पाएगा? तो दोस्तों हम आपको बता दें, इस फिल्म को दो हज़ार तेईस तक रिलीज़ करने की तैयारी है। जी हाँ, फिलहाल फिल्म के मेकर्स war two के स्क्रिप्टिंग पर काम कर रहे हैं।
ऑडियंस में तो वॉर पिक्चर ने धूम मचा दिया था, लेकिन क्रिटिक्स ने इस फिल्म को काफ़ी क्रिटिसाइज़ किया था क्योंकि वॉर एक और ऐसी फिल्म बनी थी जिसमें मुस्लिम्स को नेगेटिव लाइट में दर्शाया गया था। सिर्फ यही नहीं, फिल्म के डायलॉग्स भी कुछ ऐसे थे जिसमें इस कम्युनिटी को नेगेटिव तरीके से पेश किया गया। अब बात करें war two की, तो दोस्तों मैं आपको बता दूं इस फिल्म के लिए दर्शक तो काफ़ी ज़्यादा एक्साइटेड हैं। साथ ही इस बात से भी हम इनकार नहीं कर सकते कि लोग hrithik roshan को बड़े पर्दे पर देखने के लिए ज़्यादा एक्साइटेड हैं टाइगर श्रॉफ के कंपैरिजन में। इसके पीछे का कारण ये है कि टाइगर श्रॉफ फिलहाल बैक टू बैक एक्शन फिल्में कर रहे हैं और ऑडियंस एक स्टार्स को वैरायटी ऑफ रोल्स में देखना पसंद करती है। अगर टाइगर श्रॉफ बार बार एक जैसा ही किरदार निभाते हुए दिखेंगे तो निश्चित तौर पर ऑडियंस भी बोर हो जाएगी। अब बात करते हैं फिल्म के थर्ड सबसे इम्पॉर्टेंट कैरेक्टर जो होता है विलन का कैरेक्टर, उसके बारे में। तो दोस्तों रिपोर्ट्स की माने तो इस फिल्म में फहाद फासिल निभा सकते हैं विलन का किरदार। आप सभी कितने एक्साइटेड हैं war two के लिए, हमें कमेंट सेक्शन में बताना बिल्कुल मत भूलिएगा। फिलहाल इस वीडियो में आज के लिए बस इतना ही। मुझे यानी अपर्णा वत्स को दीजिए इजाज़त। अगर ये वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।